ठीक है, बाबू बनना है, चपरासी बनना है, क्लर्क बनना है, कलेक्टर आईएएस होना, आईपीएस होना है, पोस्टमास्टर होना है, कंपाउंडर बनना है, सरकारी अस्पताल में डिग्री संभाल के रखो, वरना जनता के दिल में राज करेंगे तो कुर्सी पर बैठेंगे और आपके नीचे खड़े रहेंगे आईएएस आईपीएस। समझ लीजिए इस बात को। ये बात हमको कांशीराम जी ने बहुत पहले समझाई थी, सोचा आप सबको लोगों को भी समझा दूं। अरविंद केजरीवाल जब मुख्यमंत्री नहीं, ये तो चलो गड़बड़ स्टेट है, यहाँ यहाँ पावर्स नहीं है, है? वरना होते जब ये आईआरएस थे तब क्या स्थिति रही होगी, और अब अब चौसक है बिल्कुल, जेड प्लस चल रही कि नहीं चल रही है, है? तीस तीस गाड़ियों का काफिला और स्विमिंग पूल में नहाओ। आईआरएस में ज्यादा कमा भी लो तो दिखा नहीं सकते, मुकदमे का डर, छापे का डर, क्या अब पूरा मूछे ऐंठ के चलो। ये लोकतंत्र का चंदन है, जिसके माथे पर लग जाए आदमी महकता है, और जिसके माथे से पूछ जाए बहकता है, फिर अंट शंट बातें करने लगता है। कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय कीर्ति भाई, या खाए बौराए जग बाप पाए बौराए। ये सत्ता है, और आपको अच्छी लगे नहीं लगे, हमें अच्छी लगे नहीं लगे, रास्ता तो लोकतंत्र में यही है मालिक। हम कुछ, हम छत पे कूद के खुदकुशी कर सकते हैं, उसकी आजादी है, लेकिन जनता जिसके माथे रोली चंदन लगाएगी उसी के लगाएगी, हमारे आपके कहने से नहीं लगाएगी। और मुझे तो कोई ऐसा भ्रम नहीं कि टीवी और अखबार के चलते कुछ हो जाता ना, तो किसी राज्य में सरकार हारती नहीं, सारे मुख्यमंत्री अखबार में अच्छा छपवा लेते हैं, विज्ञापन देते हैं, फिर भी हारते हैं ना। एक बात मैं और कहूंगा, ऐसे मुद्दे उठाइए जिनकी धार बनी रहे। मान लीजिए आपने अपना सारा एक ही एक अंग्रेजी में कहावत है रत्नाकर बाबू, सा, समझदार लोग सारे अंडे एक टोकरी में नहीं रखते। अंग्रेजी मुझे ज्यादा आती नहीं तो हिंदी में कह दी क्या कि मान लो टोकरी कहीं गिर पड़े कुछ हो तो सारे अंडे फूट जाएंगे, है ना। आपने सारा फोकस ला के कहां खड़ा कर दिया? अडानी और डिग्री। मैं apart from BJP and Congress and all, 150 crore लोगों में से 10 लाख नेता निकाल देता हूं जो किसी न किसी पार्टी में कुछ ना कुछ कर रहे हैं। बाकी किसी से पूछो जाके, दोनों विषयों का आदमी कहता है डैम केयर यार। बोले बिजली थोड़ी फ्री मिल रही है, बोले बहुत अच्छा, अरविंद ठीक काम कर रहा, क्या पानी बिल कम हुआ रहा, वो ठीक है, बात खत्म हो गई।
रक्षा सुरक्षा ठीक है, उत्तर प्रदेश में दंगा नहीं हुआ, अच्छी बात। मुझे एक भी आदमी ऐसा नहीं मिला उत्तर प्रदेश में जिसने कहा होगा अग्निहोत्री जी वो योगी जी की डिग्री एक बार सार्वजनिक करवा देते तो थोड़ा, किसी ने नहीं कहा। वो कह रहे दंगा नहीं हो रहा, इससे अच्छा क्या है? पहले हर तीसरे दिन दंगा होता था, छह छह महीने दंगा चलता था पश्चिम में, वो पेट्रोल बम चलते थे, पेट्रोल बम। जनता को उससे मतलब है, राशन आ रहा है ना, खुश है गरीब आदमी। ये मैं ये नहीं समझ पा रहा, मैं नहीं कह रहा कि आप मुद्दा बदलो, आपकी मर्जी, उस मुद्दे पर अड़े रहो, डटे रहो। लेकिन जिसे गुलाम नबी आजाद साहब कल कह रहे थे कि जब 19 के चुनाव में राहुल जी ने कहा कि भाई हम राफेल और चौकीदार चोर है को मुद्दा बनाएंगे, तो बोले कुछ समझदार लोगों ने उस पर कहा कि इसको देख लीजिए, ये शायद जमीन पर चलेगा नहीं क्या। तो अकॉर्डिंग टू आजाद साहब, राहुल जी ने कहा कि आप प्रो मोदी हैं क्या? लो, कोर्ट ने क्या कहा, आपने माफी, में उस बहस में नहीं जा रहा। जनता ने क्या कहा, आपने कहा चौकीदार चोर है, जनता ने चौकीदार के माथे पर केसर का तिलक लगा दिया। अब क्या कहिएगा? अरे मुद्दा तो बोलाओ जिससे जनता का कोई लेना देना हो। मसला है आलू की खरीद का, आप कह रहे हो अडानी। पांडे जी कौन जान रहा अडानी को? वहां आदमी कह रहा कि आलू का थोड़ा रेट ठीक मिल जाता तो जीवन सुधर जाता। आप किस यूटोपिया में रहते हो सब लोग? खैर, मैं इस बात के व्यक्तिगत तौर पर पक्ष में रहता हूं। तरीका थोड़ा बहुत कड़वा नहीं होना चाहिए मतलब, लेकिन हां इस बात के मैं पक्ष में हूं कि आप नेता हैं और विपक्ष में हैं, इसलिए आपके खिलाफ कुछ नहीं होना चाहिए, नहीं तो लोकतंत्र खतरे में आ जाएगा। मैं इस धारणा के 100% विरोध में हूं। आज मोदी है इसलिए नहीं विरोध में हूं, कल कांग्रेस या सपा बसपा कोई भी केंद्र में सरकार बनाए या जुली मिली जुली सरकार आए, तब भी मैं यही बोलूंगा, निर्णायक कठोर निष्ठुर कार्रवाई होनी चाहिए। फिर सुनिए, निर्णायक कठोर और निष्ठुर कार्रवाई जिसमें कोई मोह माया नहीं, रगड़ो। अच्छी बात है, गड़बड़ किया तो जेल जाइए। अभी देश में माहौल ये बन रहा है कि एक वर्ग है वो ये चाहता है कि भाई हम नेता हैं, कुछ तो लिहाज करो। देश लिहाज करने को तैयार नहीं, और भाजपा भी मोदी लिहाज करेंगे तो जनता इनकी इनके यहां से भी अलग खड़ी हो जाएगी। कितनी देर लगती है अलग खड़ी होने में? लेकिन जो बात एक मिश्रा कह रहे, अब वो नहीं चलेगा ना, मैं तेरी कहूं ना तू मेरी कहे। जनता कह रही नहीं तू इनके कहो ये तुम्हारी कहें, ताकि हम दोनों के जाने दोनों में कितने चोर हो कौन कौन। कीर्ति बाबू अभी तक यही था, सच्ची बात यही है, यही एक गुप्त अंडरस्टैंडिंग रहती थी। क्या लिखत पढ़त में अंडरस्टैंडिंग रहती भाई हम भी नेता तुम भी नेता। बोले मिलजुल के चलने दो। अब जनता नहीं चाहती, वो करी सब सबकी पोल खोलो। केजरीवाल का अभ्युदय कहां से हुआ आप लोगों ने स्टडी नहीं की। ये पोल खोले अभियान से तो हुआ था, बाद में उनने रास्ता बदल लिया, लेकिन हुआ तो इसी से था ना। जनता को अच्छा लगा, बाद में वो गड़बड़ रास्ते पर चले गए, छोड़िए। वैसे ही मैं कहता हूं जनता चाहती है सबकी पोल खुले। अभी थोड़ा धैर्य रख। किसी ने मुझसे कहा कि रत्नाकर बाबू कि फलाने फलाने जो मौजूदा सत्ता के करीब लोग हैं जो आप लोग कहते हो वो लोग जेल कब जाएंगे? मैंने कहा कि एक कोशिश करो आप लोगों की सरकार बन जाए, आप उनको सबको जेल भेज दो, ये आप सबको भेज दे रहे, भारत साफ हो जाएगा। नहीं, दोनों तरफ के चोर जेल चले जाएंगे, इससे अच्छा क्या हो सकता है? नहीं, पांच साल अच्छे से मेहनत कर लो, आपके हाथ में सत्ता आ जाए, आप भाजपा वाले जितने गड़बड़ हैं इनको सबको जेल भेज देना। क्या मैंने कहा, लेकिन अभी तो आपको जेल जाने की तैयारी में रखनी होगी बाबू। बोले हैं भैया, मैंने हाँ, क्योंकि वक्त खराब है। अब फोटो भगत सिंह की लगाओ, चंद्रशेखर आजाद की लगाओ, फोटो से काम नहीं चलेगा। अब तो कुर्बानी जेल में ही होगी। क्या? और एक के फोटो आ गए, अब की वहां खाने पीने को भी कुछ नहीं मिलता। अब समझ लो सत्येंद्र बाबू को नहीं मिल रहा, उनका 21 किलो वजन कम हो गया। पहले खा रहे थे काजू बादाम, तो आप लोगों ने ऐसी रनी काट दी वीडियो डाल डाल के, है कि अब खीरा खा के जीवन काट रहे हैं, नमक और नींबू भी नहीं मिल रहा। मंत्री हैं, 21 किलो वजन गिर गया। जनता बड़ी निष्ठुर है, वो नेताओं से बड़ी चिढ़ी हुई है। उसके मन से पूछी जाके ना, वो कहता अरे भाई साहब, जब भी कोई नेता ऐसा कहीं फंसता है थाने में, जेल में, रेल में, जनता बड़ी खुश होती, कहती अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे, ठीक है रगड़ो इसको। इसीलिए लोगों को लगता है कि ये मोदी का माइनस पॉइंट है, नरेंद्र मोदी का। मैं सच कह रहा हूं अपने अनुभव से रत्नाकर भाई, नरेंद्र मोदी का यही प्लस पॉइंट है। गांव में जाइए आदमी खुश होता है। एक बात कह के समाप्त कर दूंगा, विपक्षी दलों को सोचना होगा कि वो स्ट्रेटजी फॉर्मेशन में उनके फॉल्ट है, सॉफ्टवेयर में ही वायरस घुस गया। मेरे जैसे लोग कहीं गलत होते हैं तो तुरंत उसको सुधार लेते हैं, अपनी गलती मान लेते हैं कि हाँ मैं नहीं समझ पाया। क्या नोटबंदी जब आई तो मेरा इंप्रेशन ये था कि बीजेपी को इसकी कीमत चुकानी होगी। क्या मेरा इंप्रेशन सही निकलता, लेकिन फिरोजाबाद में प्रधानमंत्री ने एक सभा की, उस सभा में उन्होंने तीन वाक्य बोले रत्नाकर जी, उन तीन वाक्यों ने भारत के मन को बदल दिया, इंडिया के नहीं भारत के। उन्होंने कहा मुझे पता है गरीब के खाते में बड़े लोगों ने ढाई ढाई लाख रुपया डलवाया है अपनी जान बचाने को, सबने डलवाया था। बोले लेकिन मेरे दिमाग, मोदी के दिमाग में कुछ चल रहा है, ऐसी योजना चल रही है कि जो गरीब के खाते में पहुंच गया वो उसी का हो जाए। हुआ नहीं, छोड़िए, लेकिन उस वो आग की तरह बात फैली। मेरा वाहन चालक बोला, बोला सर जी ये काम तो मोदी ने बहुत अच्छा किया, अब मजा आ जाएगा। क्या हिंदुस्तान भर के गरीब गुरिया गुनिया ने भाजपा को डबल मोहर मार के वोट दिया, सिंगल नहीं। क्या उसमें किसी को मेहनत नहीं करनी पड़ी, संघ को, विश्व हिंदू परिषद, कुछ नहीं। वो मोदी का एक वक्तव्य था जिसने पांसा पलट दिया। यूपी में टू थर्ड मेजॉरिटी दिलवाई। उसके बाद जब ये कह रहे थे अखिलेश जी कि देखो मर गया आदमी, लाइन में लगे लगे, इसका लड़का है, इसका नाम खजांची रखा हमने, क्या आप लिए वो झुंझुना घूम रहे हो? बोले जी शेल कंपनी में किसका, कौन शेल कंपनी जान रहा है? अव्वल तो कंपनी जानना मुश्किल, फिर शेल कंपनी कौन जाने? इतना पढ़ा लिखा कौन आदमी हो जो इतना पढ़ा लिखा होगा वो बैंक में नौकरी नहीं करेगा, फिर यहां टीवी में कहा वो झाऊ झाऊ बैठेगा। एक लाइन ने मुझसे गुजरात के लोगों ने कहा गुजरात में निपट जाएंगे भाई साहब, ये जान लीजिए बहुत हाहाकार है। क्या सेठ के मन में हाहाकार थी, लेकिन सेठ के यहाँ जो सौ मजदूर काम कर रहा है जिसके खाते में ढाई ढाई लाख डलवाया था सेठ ने, वो तो कह रहा था जय मोदी जय मोदी। क्या हम सेठ को समझ के मान रहे थे कि हार जाएंगे? यही बात राहुल जी को लग रही थी, यही बात अखिलेश जी को लग रही थी, दोनों गलत साबित हुए। मैंने भाषण सुना, मैंने अपना कोर्स करेक्शन कर लिया, मैंने अब भाजपा प्रचंड जीतेगी। क्या ये जान लीजिए, आप अभी भी जमीन से नहीं जुड़े हैं और आपको लगता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस और टीवी और अखबार और झंडा यात्रा इतने से आप आ, मोदी और भाजपा से निर्णायक तौर पर लड़ लेंगे। जो बात गुलाम नबी आजाद ने कही, मैंने कहा, आजाद साहब ने कही राहुल जी के लिए नहीं, उसके लिए संगठन चाहिए देश भर में, बहुत मजबूत संगठन चाहिए, तीन सौ पैंसठ दिन काम करने वाला संगठन चाहिए मित्र। तब जाके आप बिजली पैदा भी कर ले कोई नेता, उसको स्टोर करना और फिर डिस्ट्रीब्यूशन करना एक काम होता है ना, उसी को संगठन बोलते हैं। संगठन कहाँ है? उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी आती हैं, उस दिन खबर चल जाती है टीवी पे, प्रियंका जी जहाज पकड़ती हैं, कांग्रेस खत्म उत्तर प्रदेश में।
प्रियंका गांधी बिजली पैदा भी कर दे यूपी में तो वो समेटेगा कौन? वहां तो कुछ है ही नहीं, वायर ही नहीं, बिजली की तार ही नहीं, खंबा ही नहीं। पहले संगठन बनाइए, उसके बाद ये सब चीजें चलेंगी। लेकिन हां, फिर मैं कहूंगा दुष्ट दलन होना चाहिए, सरकार किसी की हो। भारत, जो बात मिश्रा जी कह रहे थे, भारत माता के पांव में कांटा चुभोने वाले का स्थान जेल में ही होना चाहिए।